Welcome back to my channel with super yummy snack chilli paneer with crunchy toast. Chilli paneer तो मोस्टली हम अक्सर बनाते हैं। आज हम इसका एक कॉम्बी बनाएँगे जो है क्रंची टोस्ट के साथ। और इस टोस्ट के साथ जब आप चिली पनीर को लेंगे, रियली ये बहुत ही औसम लगने वाला है। तो क्यों ना हम न्यू ईयर पे अपने घर आए मेहमानों और रिश्तेदार और फैमिली को ये अच्छा सा snacks बनाकर सर्व करें। रियली आप देखेंगे ये सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए आइए इसकी तैयारी करते हैं। पहले हम शुरू करते हैं चिली पनीर बनाना। यहाँ पर हमने एक पैन में थोड़ा सा अदरक ग्रेट करके डाला हुआ है, उसमें मैं डालूँगी अनियन। अनियन को अच्छे से हम रोस्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे कैप्सिकम। आप बेल पेपर अगर और भी कलर के हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बड़ी चिल्ली को बीच से कट करके इसमें डाला है, थोड़ा सा चॉप करके कैरेट डाला है। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने टोमेटो सॉस डाला है और फिर मैंने चिंग्स का चिली पनीर मसाला टू स्पून पानी में ऐड करके इसमें डाला है। इससे टेस्ट आपका बहुत ही औसम होगा और इसके अलावा आपको और किसी भी मसाले या किसी सॉस के डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लास्ट में हम इसमें ऐड करते हैं सॉल्ट और कोरिएंडर लीव्स डाल के हम इसे रेडी कर लेते हैं। अब बारी आती है हमारे क्रंची टोस्ट बनाने की। यहाँ पर मैंने दो से चार चम्मच के करीब मैदा ले रखा है, ऑल पर्पज़ फ्लोर, और उसमें पानी डाल के हम एक थिन घोल रेडी कर लेते हैं। इसको रेडी करने के बाद हम इसे साइड में रखते हैं और लेते हैं ब्रेड स्लाइसेस। स्लाइसेस को यहाँ पर थोड़ा सा रोल करने के बाद एक ग्लास की हेल्प से हम इसे कट कर लेते हैं। कट करने से ये हमें ब्रेड गोल मिल गई। उसके बाद मैंने यहाँ पर मैदे के घोल में डिप किया और ब्रेड क्रम्ब से कोटेड करके उसको डीप फ्राई कर लिया। अब आप सोचेंगे हमें ब्रेड क्रम्ब कैसे बनाने, जो रेस्ट ऑफ द ब्रेड हमारा बचा था उसे मिक्सी के जार में डालकर मैंने ग्राइंड कर लिया है और हमारा ब्रेड क्रम्ब बनकर तैयार हो गया है और हमारी ब्रेड भी यूटिलाइज हो गई है। यहाँ पर हमारा snacks बनकर रेडी हो गया है। गर्मा गर्म इसे सर्व करें और एंजॉय करें। Don't forget to subscribe my channel, like, share. Thanks for watching. Bye bye.